Everyone this is Santosh Kumar Tiwari I am from Shri Lakshmi cycle agency Nanded Maharashtra मैं आपके सामने एक और न्यू वीडियो लेकर आ चुका हूँ। आज जिस बाइसिकल्स का मैं रिव्यू करने वाला हूँ, एक Ladies साइकिल्स है गर्ल्स बाइसिकल्स है, जो बेस्ट साइकिल्स में आता है ओके जो इतने चीप प्राइस में इतनी अच्छे क्वालिटी के साथ कोई भी ब्रांड में भी फ़िलहाल तक अवेलेबल नहीं है। जस्ट आप इंक्वायरी भी कर लेना और इस बाइसिकल का चलिए स्टार्ट करते हैं रिव्यू गाइस ये रही स्नेल की गो ग्रीन मॉडल्स अब बढ़ते इसके स्पेसिफिकेशंस के ऊपर। इसकी जो फ्रेम है, ये मेटालिक स्टील फ्रेम है जो ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ आती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें सस्पेंशन तो सस्पेंशन इसमें रिजिड फोक है सस्पेंशन नहीं है इसमें। ओके एंड अगर हम नेक्स्ट इसमें बात करें तो इसमें जो स्टेम है, ये जूम का एलॉय का स्टेम है। ये कुछ अलग आपको एडवांस देखने को मिल रहा है, वो भी Ladies cycle में जो सिल्ड बेरिंग है, इसके जो हेडसेट पे यहाँ पे बेरिंग्स लगे हैं विथ एडजस्टेबल स्टेम दिया हुआ है। आप हैंडल को एडजस्टेबल यानी आप ओनली फॉर हाइब्रिड बाइसिकल में ये देखने को मिलता था। बट ये स्नेल की गो ग्रीन बाइसिकल में भी आपको देखने को मिलेगा, जो स्टेम जो दिया हुआ है एडजस्टेबल है, आप इसे ऊपर नीचे एडजस्ट कर, कर सकते हैं। विथ ब्रांड जो दिया है वो जूम का लगा हुआ है। ओके कोई लोकल ऑर्डिनरी नहीं लगा हुआ है, जूम का लगा हुआ है, हैंडल एडजस्टेबल एंड अलॉय का है ये। ओके अगर हम नेक्स्ट बात करें इसमें लीवर्स की तो लीवर्स काफ़ी अच्छे क्वालिटी के लीवर्स दिए हैं टू फिंगर ब्रेक्स के साथ, काफ़ी अच्छी है। अब इसके हम ब्रेक नाल की बात करेंगे अगर, ये कैलिपर की तो ये देखिए, ये अलॉय का कैलिपर है, ये वाला। ओके बाकी साइकिल्स में स्टील के आते हैं, उसमें भी आपको नॉर्मली आयरन के भी आ जाते हैं, बट इस बाइसिकल में आपको एलॉय के ये कैलिपर देखने को मिलेंगे। ओके अगर हम नेक्स्ट बात करें इसमें व्हील की तो ये डबल बॉल एलॉय का व्हील है। कभी इसके जो रिम्स है ये कभी गंज नहीं खाएगा, रस्टिंग नहीं होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें टायर की तो नायलॉन टायर लगे हुए हैं, फ्रंट एंड रियर दोनों। क्रैंकसेट की बात करें तो स्टील का क्रैंकसेट लगा हुआ है। ओके अगर हम बीबी सेट की बात करें बॉटम ब्रैकेट की तो ये बैरिंग सेट वाला है। इसके हेडसेट पे भी बैरिंग था, बॉटम ब्रैकेट के अंदर भी बैरिंग है। क्वार्टर पेन या छर्रे वाले नहीं है, इसमें चैन वैन गिरने का प्रॉब्लम ही नहीं रहेगा। अगर हम बात करें स्टैंड की तो काफ़ी एडजस्टेबल लॉक इन लॉकआउट वाला आपका स्टैंड दिया हुआ है जो कंपनी प्रोवाइड कर रही है। अगर हम नेक्स्ट बात करें इसमें सीट की तो सीट स्नेल के लगे हुए हैं विथ एडजस्टेबल है, क्विक रिलीज के साथ है। आप इस सीट को अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हैं। ओके तो ये और इसकी कॉस्टिंग की अगर हम बात करें, इसकी कॉस्टिंग है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास इसकी प्राइसिंग है, जो बेस्ट प्राइसिंग है। अगर आप टेन थाउजेंड एट थाउजेंड तक अगर आप नॉर्मली बाइसिकल अगर देख रहे हैं तो एक दो हज़ार बजट बढ़ाकर स्नेल के गो ग्रीन के साथ जाइए। इसके रिव्यू काफ़ी अच्छे हैं, कस्टमर रिव्यू बहुत ही अच्छा है एंड क्वालिटी के वजह से इसके कस्टमर रिव्यू हैं। किसी भी चीज़ को कस्टमर ही ब्रांड बनाता है, दुकान वाला नहीं। ओके क्वालिटी है तो ब्रांड है। ओके थैंक यू गाइस. तो ये कैसी लगी आपको स्नेल की गो ग्रीन की रिव्यू, ज़रूर कमेंट करके बताइए और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.